Structure of ovum, अंडाणु की संरचना। अंडाणु का निर्माण ऊगोनिया से होता है। ऊगोनिया अंडाशय में डेवलप होती है, द्विगुणित होती है और ग्राफियन फॉलिकल के अंदर डेवलपमेंट होता है किसी एक ऊगोनिया का, और उसके बाद में जब वो अंडाशय से रिलीज़ हो जाता है ओव्यूलेशन की प्रक्रिया के द्वारा, तो आगे फिर उसमें और मैच्योरेशन डिवीज़न होता है और एक मैच्योर ovum बनता है। Ovum मीन्स अंडाणु। अंडाणु एक प्रकार की कोशिका है, एक प्रकार की रिप्रोडक्टिव सेल है, ये अगुणित सेल है, हैप्लॉइड सेल है, बिकॉज इसमें मियोसिस के द्वारा गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है न्यूक्लियस में। तो ये एक प्रकार की अंडाणु, अगुणित अंडाणु जो है एक प्रकार की सिंगल सेल, एक प्रकार की एकल कोशिका ही है। और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग कोशिका है, एक महत्वपूर्ण प्रकार की कोशिका है जो कि फीमेल के गोनाड्स में इसका निर्माण होता है। यदि इसकी स्ट्रक्चर को हम देखें तो आ, इनका साइज़ वेरी करता है, ऑल्दो शरीर में ये एक बहुत बड़ी कोशिका होती है, किसी भी फीमेल बॉडी में एक लार्ज सेल की कैटेगरी में आती है, लेकिन ह्यूमन के रेफरेंस में बात करें तो इसका जो डायमीटर होता है वो पॉइंट टू मिलीमीटर के लगभग इसका डायमीटर हो सक होता है। अन्य कोशिकाओं की तरह इसका जो इसकी स्ट्रक्चर में इसकी जो इसके अंदर जो मटेरियल है, जो साइटोप्लाज्म है, उसको ऊप्लाज्म कहते हैं। साइटोप्लाज्म को ऊप्लाज्म कहते हैं। और ऊप्लाज्म जो है वो आउटर ऊप्लाज्म है और इनर है। बाहर वाला जो ऊप्लाज्म है, बाहर वाला जो साइटोप्लाज्म है वो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट होता है, पारदर्शी होता है, और इट इज़ इसको कॉर्टेक्स भी कहते हैं या एक्सोप्लाज्म भी कह सकते हैं। अंदर वाला जो साइटोप्लाज्म या अंदर वाला जो ऊप्लाज्म है, इनर ऊप्लाज्म है, ये थोड़ा डेंस होता है, और ये डेंस होता है क्योंकि इसमें योक उपस्थित होता है, और योक भी हम देख सकते हैं, दो प्रकार का हो सकता है, formative yolk and nutritive yolk. और इसमें प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स एंड विशेष प्रकार के न्यूट्रिटिव मटेरियल्स के ग्रेन्यूल्स, कणिकाएं उपस्थित होती हैं, इसलिए ये डेंस होता है। ठीक है, ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमंस में जो ovum होता है उसमें जो योक होता है वो नेग्लिजिबल होता है, या मतलब ये कहते हैं कि एलेसिथल की कैटेगरी में भी रखते हैं कुछ साइंटिस्ट इसको, वैसे इसको माइक्रोलेसिथल की कैटेगरी में भी रखते हैं, क्योंकि ऐसी कोई हो नहीं सकता ऐसा केस कि भाई बिल्कुल भी योक नहीं हो, बट ये नेग्लिजिबल योक होता है, इसलिए ये माइक्रोलेसिथल की कैटेगरी में आता है। बहुत ही अत्यंत अल्प मात्रा में योक की उपस्थिति के कारण से ह्यूमन एग ovum जो है वो माइक्रोलेसिथल कैटेगरी में आता है। इसके बाद में देखें कि इसमें जो केंद्रक होता है, अंडाणु का जो न्यूक्लियस है, काफ़ी बड़े आकार का होता है, बड़े साइज़ का होता है, और इसका भी अलग नाम होता है, इसको जर्मिनल वेसिकल कहते हैं। तो अंडाणु का जो केंद्रक है इसको जर्मिनल वेसिकल कहा जाता है। ये काफ़ी आकार में काफ़ी बड़ा होता है, वृहद होता है, और प्रारंभिक अवस्था में ये इस कोशिका यानी अंडाणु एक कोशिका है, इसकी केंद्रीय स्थिति में पाया जाता है, लेकिन बाद में लेटर ये एक्सेंट्रिक पोजीशन में आ जाता है, उत्केंद्रीय अवस्था में आ जाता है, और जो अंडाणु की जो लेयर है बाहर, जो सेल लेयर है, उसके नज़दीक आ जाता है, और इस वजह से एक्सेंट्रिक पोजीशन ये कहलाती है। अब इस तरह की परिस्थिति में जब ये एक्सेंट्रिक पोजीशन में आ जाता है तो इस वजह से अंडाणु में पोलैरिटी या ध्रुवता भी उपस्थित होती है, और इस वजह से हम ये देखते हैं कि इसमें दो पोल बन जाते हैं, animal pole and vegetal pole, दो प्रकार के इसमें पोल बन जाते हैं। अब देखिए हम ये जो अंडाणु है इसकी कवरिंग की बात करें या इसकी कवर कवर्स की बात करें कि कौन-कौन से कवर होते हैं इसके अराउंड, तो हम बेसिकली ये देखते हैं कि इसमें देखिए एक तो होता है लेयर होती है जो कि सेल मेम्ब्रेन होती है, और उसके बाद में इसके बाद में इसके बाहर की तरफ होती है जोना पेल्यूसिडा या जोना स्ट्रिएटा भी इसे कहते हैं, और जोना पेल्यूसिडा या जोना स्ट्रिएटा के बाहर दो तीन कोशिकाओं की परत वाली एक लेयर होती है जिसे हम कोरोना रेडिएटा कहते हैं। ये कोरोना रेडिएटा की जो कोशिकाएँ होती हैं वो एक प्रकार की फॉलिकुलर सेल्स होती हैं, जो कि जब ये ओव्यूलेशन होता है और जब ovum रिलीज होता है अंडाशय में से, तो वो ग्राफियन फॉलिकल की सेल्स में से ही कुछ सेल्स आकर के इसके चारों तरफ अराउंड होकर के और एक रक्षात्मक परत बनाती हैं, जिससे एक दो तीन कोशिक कोशिकीय परत वाली एक लेयर बन जाती है जिसे हम कोरोना रेडिएटा कहते हैं। तो कोरोना रेडिएटा की जो कोशिकाएँ होती हैं ये हम समझ गए कि इनकी कोशिकाएँ फॉलिकुलर सेल से ही डिराइव्ड होती हैं, और ये जो कोशिकाएँ होती हैं ये कोरोना रेडिया की जो रेडिएटा की जो कोशिकाएँ होती हैं, जो सेल्स होती हैं, वो जोना पेल्यूसिडा जो अंदर वाली लेयर है उसके रेडियली अरेंज्ड होती हैं, इसीलिए इसका नाम है कोरोना रेडिएटा। इसके बाद में हम ये देखते हैं कि इसकी मोटाई दो तीन कोशिकीय परत मोटी होती है, लेकिन इसमें जो सब कोरोना रेडिएटा की सबसे अंदर वाली जो परत होती है, जो इनर मोस्ट लेयर होती है, वो कोशिकाओं की जो शेप होती है वो कॉलनर होती है या स्तंभाकार होती है।
तो इस प्रकार हम देखते हैं स्टूडेंट्स के ये जो ovum है इसके अराउंड एक तो बेसिकली जो सेल मेम्ब्रेन होती है वो तो होती ही है, जैसे कि प्रत्येक कोशिका में सेल मेम्ब्रेन होती है, तो सेल मेम्ब्रेन का कवर हो गया, इसको विटेलाइन मेम्ब्रेन भी कहते हैं। इसके बाहर एक लेयर होती है जिसे जोना पेल्यूसिडा कहते हैं, और ये जोना पेल्यूसिडा जो है आफ्टर फर्टिलाइजेशन इसका निर्माण होता है। और इसके बाहर जो है लेयर होती है वो कोरोना रेडिएटा कहलाती है, जिसकी कोशिकाएँ फॉलिकल सेल्स होती, फॉलिकल, फॉलिकुलर सेल से डिराइव होती हैं। तो और इसका जो केंद्रक होता है वो काफ़ी बड़े आकार का होता है, जिसे जर्मिनल वेसिकल कहते हैं। और हाँ, केंद्रक के अंदर एक सुस्पष्ट न्यूक्लियोलस या केंद्रिका भी होती है जिसे जर्मिनल स्पॉट कहते हैं, और इसका जो कोशिका द्रव्य होता है अंडाणु का उसे हम ऊप्लाज्म कहते हैं। तो इस प्रकार से अंडाणु की संरचना में हम ये देख पाते हैं कि केंद्रक है जो कि अगुणित है, हैप्लॉइड है, और इसमें जो है क्रोमोसोम्स की एक कॉपी या सिंगल कॉपी जो कि अपने जनक से प्राप्त हुई है वो इसमें उपस्थित होती है। इसमें साइटोप्लाज्म होता है जिसे ऊप्लाज्म कहते हैं। इसके अलावा इसमें माइटोकॉन्ड्रिया भी पाए जाते हैं, क्योंकि अन्य कोशिकाओं की भांति माइटोकॉन्ड्रिया है और माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य होता है एटीपी के रूप में ऊर्जा का निर्माण करना, ऊर्जा का प्रोडक्शन करना। अच्छा, अपने को पता है कि जो माइटोकॉन्ड्रिया है और प्लांट्स में वो जो क्लोरोप्लास्ट होता है, उन ये दोनों सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनेल्स कहलाते हैं, क्योंकि इनमें अपना खुद का डीएनए पाया जाता है। तो इसमें भी अपना खुद का डीएनए होता है। इसमें इसके साइटोप्लाज्म में जिसे ऊप्लाज्म कहते हैं उसमें कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं, और ये एक प्रकार की कणिकाएँ होती हैं, एक प्रकार के ग्रेन्यूल्स होते हैं, और ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स का काम होता है कि विशेष प्रकार के एंजाइम्स को ये सिक्रीट करते हैं निषेचन के दौरान, जिसकी वजह से जोना पेल्यूसिडा जो लेयर होती है वो कठोर हो जाती है या उसमें मजबूती आ जाती है, उसमें दृढ़ता आ जाती है थोड़ा सा, जिसकी वजह से एक फर्टिलाइजेशन, एक स्पर्म जब फर्टिलाइजेशन कर लेता है तो उसके बाद में जोना पेल्यूसिडा जो लेयर है वो उसमें हार्ड, हार्डनेस आ जाती है, that becomes harden, that becomes hard, so that polyspermy is prevented. Zona pellucida जो लेयर है it is also known as jelly coat, और ये जोना पेल्यूसिडा में विभिन्न प्रकार के ग्लाइकोप्रोटीन्स पाए जाते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन्स, और ये ovum के जो आंतरिक जो कंटेंट है उनकी सुरक्षा करती है जब तक कि फर्टिलाइजेशन के दौरान एक्रोसोम रिएक्शन के द्वारा और फर्टिलाइजेशन नहीं हो जाता, और उसके बाद में एक बार जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है उसके बाद में polyspermy को ये प्रिवेंट करती है।
फॉलिकुलर सेल्स का जो लेयर है वो Corona radiata कहते हैं उसे। ये दो तीन कोशिकीय मोटा होता है और ये फॉलिकुलर सेल्स से बनता है और ये Corona radiata जो है ये भी polyspermy को रोकने में सहायक होता है और अंदर वाली जो लेयर्स हैं जैसे जोना पेल्यूसिडा है और सेल मेम्ब्रेन है, उनकी ये सुरक्षा करती है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि अंडाणु बेसिकली एक प्रकार का सेल है, हैप्लॉइड सेल है और बड़े आकार की कोशिका है और रिप्रोडक्टिव सेल है और इसके कंटेंट्स काफ़ी हद तक जो है सामान्य कोशिका की तरह ही होते हैं। और धन्यवाद, thank you.